हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू चुल्वुफ किचिर आज हमनों बनाएंगे निंकी जिसे नमक पाड़े भी क्याते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं नमक पाड़ा बनाने के लिए हमने एक कप मैदा लिया है 140 स्पून अजवाइन 140 स्पून मंग्रैल नमक स्वात के नुसार गरम पानी आटाक उतने के लिए रिफारेंड ओयल फ्राई करने के लिए अब चलते हैं निक्स प्रॉसस की तरब आटाक उतने के लिए हम एक बड़ा बाउल लेंगे इसमें एक कप मैदा डालेंगे अजवाइन मंग्रैल नमक स्वात के नुसार इसे ड्राई मिक्स कर देंगे ताकि इसमें अच्छे से सारी चीज़ मिक्स हो जाए इसमें दो से तीन चमच रिफाइन डालेंगे ताकि हमारा नमक पाड़ा क्रिस्पी हो क्रंची बने इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हमने इसमें गर्ण पानी थोड़ा थोड़ा डाल के घूतेंगे इससे एक हार डो तैयार करना है, सौफ्ट डो नहीं तैयार करना है इसलिए हमनों इसमें थोड़ा थोड़ा ही पानी डालेंगे नमक पाड़ा को क्रिस्पी और क्रंची बनानी के लिए हमनों गड़ा पानी का यूज करते हैं इसे नमक पाड़ा क्रिस्पी बनता है और एक बात का ध्यान रखना है कि हमें इसका soft dough नहीं त्यार करना है एक hard dough त्यार करना है हमने hard dough त्यार कर लिया है अब इसे cover करके 15 minutes के लिए छोड़ देते हैं नोगर 15 minutes हो चुका है इसी एक पर और गूत लेंगे अब देख सकते हैं हाँ आटा काफी hard है हमें ऐसा ही चाहिए बिल्कुल perfect है अब हमनों gas on करेंगे कड़ाई चड़ाएंगे इसमें refined oil डालेंगे नमक पाड़ा को fry करने के लिए अब हम आटा को चार भाग बड़ाबर भाग में बाट लेंगे एक बराबर हमने कर लिया है अब हमनों इससे बेलेंगे हमनों इससे काफी पतला बेलते हैं अगर आपको मोटा पसन है तो आप मोटा भी बेल सकते हैं अब हमनों इससे कट करेंगें डामेंड शेप में हमने इससे कट कर लिया है अब हमनों इससे प्लेट में ट्रांसपर करते हैं अब चलते हमनों इससे फ्राइ करने नुको तेल गरम हो चुका है ची करने के लिए इसमें एक नमक पर डालते हैं यह तैर के ऊपर आ चुका है इसका मतलब तेल अच्छे से गर्म हो चुका है अब हमनों इसमें नमक पाड़ा डालेंगे एक बात का धियानक नहीं कि तेल बहुत ज्यादा गर्म होना चाहिए और यहां पे फ्लेम को हम लोग हाई रखेंगे और इसे चलाते रहेंगे लगतार तभी नमक पाड़ा क्रंची और क्रिस्पी बनेगा इसे लाइट ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है अब देख सकते हैं इसका दीरे-दीरे कलर चेंज हो रहा है इसे ज्यादा डार्क नहीं करना है क्योंकि यह सिर्फ मैदा का नमक पाड़ा है बिल्कुल परफेक्ट है अब हमनों इसे एक टिशू पेपर में निकाल लेंगे इसी तरह हम लोग सारे नमक पाड़ा को फ्राई कर लेंगे आप देख सकते हैं अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू बाए